पिछले सात साल से मैं इस बात की मुहिम चला रहा हूँ।
इतना सा है।
राजेश बाबू, शुचि जी, नाहिद लारी, कि घोषणा पत्र को कानूनी दर्जा दीजिए, ताकि जब आप भागो दाएँ बाएँ तो जनता आपके खिलाफ कानूनी उपचार हासिल कर सके। सारे राजनेता मेरे मित्र, लेकिन कोई मेरे साथ खड़ा होने को तैयार नहीं इस मसले पर। वो फ़ोन करके कहते कि अमिताभ जी, क्या बवाल पीछे लगा रहे हो आप ये? है? अरे बोला वाला चुनाव हो गया, बात खत्म हो गई, आप कानूनी दर्जा दिलाने की लड़ाई लड़ रहा। वो हो जाएगा तो ठीक कह रहे आलोक वर्मा, फिर किसी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जनता अपने आप देख समझ लेगी जो उसको करना लेकिन कोई बड़ा आदमी तैयार नहीं। वो कहते अमिताभ जी, आप भी कैसे कैसे दिमाग में आइडिया ले आते हो? फंसवा दोगे? अभी तो कहीं भी खड़े होकर गाल बजाया, निकल आए गली से, उसके बाद तो फंस जाएँगे, मुकदमा हो जाएँगे, हज़ारों मुकदमे हो जाएँगे पार्टी अध्यक्ष और महासचिव के खिलाफ, कहाँ भागेंगे? क्योंकि गरीबी हटाओ, नहीं हटे गरीबी आदमी मुकदमा करेगा तब तो बवाल हो जाएगा। कोई कहता पेरिस बना देंगे, कोई कहता सिंगापुर बना देंगे, खतौली को मवा और पुरकाजी को, और होना जाना कुछ नहीं, सबको पता, तो मुकदमा होगा ना। मैंने कहा ना कि राजनीति का स्वभाव भारत में एक सा है। एक वाक्य याद आ गया, वो भी बोल देता हूँ। जब इंदिरा जी ने 75 में जून में इमरजेंसी लगा दी, तो जयप्रकाश जी पर क्या आरोप लगा मालूम? उन दिनों आईएसआई का ज़्यादा खेल नहीं था। आईएसआई क्या पता नहीं बच्चा होगी कहीं कुछ छोटा मोटा कुछ खुरापात करती होगी। सीआईए का बड़ा भारी वो था बवाल। तो इंदिरा जी ने कहा जयप्रकाश सीआईए के एजेंट हैं, विदेशी ताकतें भारत को अस्थिर करना चाहती हैं, इसलिए इमरजेंसी लगा दी। बताइए, जयप्रकाश नारायण किसी के एजेंट हो सकते हैं, ये बात हिंदुस्तान का दुनिया में कोई मानेगा नहीं ना। लेकिन सत्ता सत्ता है, बोली और चली गई। मेरी आपत्ति वहाँ से शुरू होती है। आपके खिलाफ जो आदमी है या आपसे सहमत नहीं है, वो किसी के एजेंट हो ज़रूरी है। हम घास खाते हम नहीं बोल सकते, हमारे पास स्वतंत्र चेतना नहीं हो सकती। एक किसानों का मसला, ये केवल आज का मसला नहीं है कि राकेश टिकैत आज आंदोलन कर रहे हैं। ये मसला ये है, हमारी दृष्टि साफ़ हो। एक और कड़वी बात कहता हूँ, सब पर लागू है, उन्नीस बीस भी नहीं। मैंने सबका शासन देखा, मैंने नारायण दत्त तिवारी जी का भी देखा, जो आप लोगों ने शायद नहीं देखा होगा।
मैंने कभी फटी धोती, गंदा कुर्ता और चमरौधा चप्पल पांव में पहने भारत का जो खांटी किसान है उसको किसी हुक्मरान के डाइनिंग टेबल पर खाना खाते नहीं देखा, अंदर वाले कमरे में कभी नहीं देखा। देखा उनके घरों में किसान, लेकिन जनता दर्शन में। और मैंने कभी कोई बड़ा पूंजीपति जनता दर्शन में नहीं देखा। इसके लिए कोई कानून बनाओगे क्या? बताइए, पार्लियामेंट बैठेगी? ये मानसिकता, जहनीयत का मसला है। राजेश चौधरी, शुचि विश्वास, नाहिद लारी, आपने कोई बड़ा उद्योगपति जनता दर्शन में मिलते देखा? या कभी कोई ऐसा किसान जैसा मैंने बताया जिसके कपड़ों से बदबू आ रही हो, मिट्टी से पांव सने हो, उसको अंदर खाने में, दीवाने खास में कभी खाना खाते देखा है क्या? नहीं ना। तो न्याय कैसे होगा किसान के साथ, बताओ ना। अरे हमको मत बताओ नाहिद लारी, आप बुराई भलाई करा दोगे, मैं नाम लेके बोलना बोलना शुरू करूंगा तो, है ना? ठीक है ना। किसान का आप उपयोग करना चाहते हैं। मेरे पास मुजफ्फरनगर से कुछ किसान आए थे कुछ वक्त पहले, उन्होंने हमसे कहा कि अमिताभ जी, हर आदमी, हर राजनीतिक दल कहता है कि हम किसानों के लिए, हम किसानों के लिए, किसान हमारे, हम किसानों के, जान दे देंगे किसानों के लिए, और वो वोट ले जाते हैं और सरकार बन जाती है, उसके बाद हमको पूछते नहीं, क्या करें। तो मैंने उनको सलाह दी थी, वो उसका पालन नहीं कर पाए, और जिस दिन पालन कर लेंगे उस दिन कभी आंदोलन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने कहा था जिस दिन आप जात, धर्म और मजहब और इलाके इनसे ऊपर उठ के सिर्फ किसान हो, एक पहचान कि हम किसान हैं, इस आधार पर वोट करना सीख जाएंगे, कोई पार्टी आपके साथ ये खिलवाड़ करने की हिमाकत नहीं कर सकती। लेकिन आप इतना करिए तो, जब आप वोट करेंगे तो आप उन्हीं खानों में बटेंगे, खाप में बटेंगे, जात में बटेंगे, वर्ग में बटेंगे, धर्म में बटेंगे, तो भुगतिए। नेताजी तो जीत के लखनऊ चले, दिल्ली चले, आप झेलो। और एक बात कह के बात समाप्त करूंगा, हिंदुस्तान जैसे देश में जहां हाथ ज्यादा हैं और काम कम, वहां बिस्किट बनाने के लिए इटली और जापान की कंपनी क्यों अनुमति दी गई? और यह सवाल आपसे नहीं पूछ रहा हूं राजेश बाबू, नरसिंह राव के समय में जब मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे तब भी मैंने उनसे यही बेसिक सवाल पूछा था। मैंने, भाई मैं अर्थशास्त्र का ज्ञाता नहीं, मेरे पास तो एक बेसिक सवाल है, इसका जवाब दे दो। आपने डिमार्केशन क्यों नहीं किया कि इन चीजों में बड़ी कंपनियां नहीं आएंगी?
मसाला भी बड़ी कंपनी बेचेगी, धनिया भी, हल्दी भी, मिर्चा भी। और फिर हम कहेंगे कि किसान बदहाल क्यों है? किसान इसलिए बदहाल है, नियत का प्रश्न है। हम अपनी नियत अच्छी कर लें। और एक बात ध्यान रखिए, ये देश किसान का कर्जदार था, है और रहेगा। किसान से परे जाकर मुक्ति नहीं देश के किसी वर्ग की। इस कोरोना काल में जब भगवान जगन्नाथ का पट बंद हो गया, बाबा विश्वनाथ का पट बंद हो गया, अजमेर शरीफ का दरवाजा बंद हो गया, जन्नती दरवाजा, माता वैष्णो देवी के कपाट बंद हो गए, सारे बड़े लोग, संपन्न लोग घरों में दुबक गए, तो सिर्फ किसान था जो खेत में था। दो बार कटाई हुई है कोरोना काल में। एक आंकड़ा बताता है 25 करोड़ लोग मिनिमम खेत पर थे कटाई के समय, 25 करोड़। उनकी त्याग और तपस्या का कोई सानी है क्या? जब बड़े लोगों ने अपने आग चारों ओर कांच का घेरा लगवा लिया था, लोगों से मिलना बंद कर दिया था, तब भी मंडी में आलू आ रहा था, तब भी मंडी में फूल गोभी आ रहा था, आ रहा था ना, तब भी दूध आ रहा था। किसान के बच्चे नहीं हैं, उसको डर नहीं लगता? वो मर जाएगा तो आप उसके यहां रोटी पहुंचाएंगे। गाल मत बजाइए, ये जान लीजिए कितना भी ग्लोबलाइजेशन हो जाए राजेश बाबू, ऐसी व्यवस्था संभव नहीं भारत में। ये सिंगापुर में तो हो सकती, भारत में नहीं हो सकती, दुबई में हो सकती, भारत में नहीं हो सकती, क्योंकि यहां आबादी का साइज बहुत ज्यादा है, 150 करोड़ लगभग अनऑफिशियली। ऐसा संभव नहीं कि हम किसी दूसरे देश से दाल चावल गेहूं मंगा के भारत का पेट भर लें, ऐसा संभव नहीं। निर्भर इन्हीं पर रहना होगा। इसलिए मैं कहता हूं ये माई बाप हैं हमारे, इनके साथ वही व्यवहार करिए जो हम अपने घर में अपने माता पिता के साथ करते हैं। धन्यवाद।